Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही सिंपल और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हेयर रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जिससे अगर आपको प्री मेच्योर grey hair की समस्या है तो वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। उसके साथ साथ बालों का झड़ना बंद होगा, बालों में थिकनेस आएगी, एक शाइन आएगी। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कैसे बनाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर हमें लेना है curry leaves. जिन्हें भी प्री मेच्योर खास करके grey hair की समस्या है उनके लिए curry leaves बेस्ट ऑप्शन है। 20 से 25 लेने हैं curry leaves, फ्रेश हो तो सबसे बेस्ट है, नहीं तो फिर पाउडर 1 से 1.5 चम्मच कम से कम लें, ठीक है। 2 चम्मच भी ले सकते हैं अपने बालों के लेंथ के हिसाब से। अब इसमें डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी, क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना है। ऐसे ये ग्राइंड नहीं होगा। डालेंगे, हो जाता है ग्राइंड तो ठीक है, नहीं होता है तो 1 चम्मच पानी डाल दें, ठीक है। वैसे भी हमें इसमें पानी डालना ही है। और लेंगे लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई ज़रूर लें। जिन्हें भी grey hair का प्रॉब्लम है ना, वो जितना लोहे की कढ़ाई में रेमेडीज़ बना के डालेंगे, हाँ थोड़ा सा कालापन होता है हाथों वगैरह में, पर उससे उन्हें इफ़ेक्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है, ठीक है। तो मैंने लोहे की कढ़ाई में curry leaves 20 से 25 फ्रेश curry leaves को अच्छी तरह से बिल्कुल ग्राइंड करके डाल दिया है। उसमें मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है। अब लेना है beetroot. जैसे मैंने अपने बहुत सारे वीडियोस में कहा है कि beetroot बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है बालों के लिए। बालों को कलर देने के साथ साथ बालों की dryness को बिल्कुल ख़त्म करती है, एक शाइन देती है बालों में। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके bell button ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। तो मैंने 2 छोटे beetroot, अगर बड़ी हो तो एक लें और छोटी है तो 2 लें। थोड़ा सा बिल्कुल पानी डालकर जूस निकाल लिया है। लगभग 1 कप हमें beetroot का जूस चाहिए, वो भी मैंने डाल दिया है इस कढ़ाई में, ठीक है, curry leaves के साथ। अब डालेंगे यहाँ पर मेथी दाना। मेथी दाना का आप जितना अपने बालों पर यूज़ करेंगे ना, जिसे हम फेनुग्रीक भी कहते हैं, ये मैंने ग्राइंड करके रखा है। 1 चम्मच डालेंगे भर के मेथी दाना का। ये लगभग बालों के हर समस्या का समाधान करता है। बालों से dryness को ख़त्म करेगा, बालों में थिकनेस देगा, प्रीमेच्योर grey hair को ट्रीट करेगा। उसके बाद डालेंगे 1 चम्मच coffee, एक छोटा चम्मच coffee का। coffee कलर देने के साथ साथ बालों को बहुत ही मजबूत बनाती है। कैफीन से भरी हुई चीज़ें हम जितनी अपने बालों पर लगाते हैं, चाय पत्ती, coffee वगैरह, तो हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो जाते हैं, ठीक है। उनमें कलर भी आता है और उसके साथ साथ बाल मजबूत होते हैं, झड़ना बंद होता है। अब हम इसे रखेंगे गैस पर, गैस के फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे हमें अच्छी तरह से बिल्कुल बॉईल करना है, ठीक है।
जब ये इस तरह से ये धीरे धीरे अपना कलर रिलीज़ करेंगे। coffee हमने इसमें ऐड की है, कड़ी पत्ते का भी कलर रिलीज़ होगा। ये इस तरह से ब्लैकिश हो जाएगा। हमने इसमें आंवला ऐड नहीं किया है, फिर भी ये ब्लैकिश होगा क्योंकि ये हमने आयल में डाला है। ठीक है, अब डालेंगे एक चम्मच flaxseed. flaxseed मैं अपने रेमेडीज़ में हमेशा ही कहती हूँ कि ये बालों को एक तो बहुत ही ज़्यादा शाइनी बनाती है, झड़ने से रोकती है, dryness को ख़त्म करती है। उसके साथ साथ flaxseed में omega three, omega six, omega nine fatty acid होते हैं, तो ये प्री मेच्योर grey hair को भी ट्रीट करती है। ठीक है, अब हम इसकी एक जेल बनाएंगे। ये जेल हम इस तरह बनाएंगे कि बहुत ही ज़्यादा थिक भी ना हो और बहुत ही ज़्यादा पतली भी ना हो, मतलब लगाने में आसानी भी हो और ऐसा भी ना हो कि टपके। और ये रखने के बाद थोड़ी देर इसे रख देंगे, जेल की शक्ल में जब आ जाए, लगभग दस मिनट लगते हैं, आठ से दस मिनट, उसके बाद गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। बहुत ही ज़्यादा अगर हम थिक दल जेल बनाते हैं ना तो ये बहुत ही तकलीफ़ होती है छानने में, पर हम जब थोड़ी सी पतली जेल बनाते हैं, थोड़ा सा flaxseed की अगर मात्रा कम रखते हैं ना, तो ये छानने में हमें बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाती है। अब हम क्या करेंगे, इसे किसी पतले से कपड़े से छानें, उससे क्या होता है वेस्टेज बिल्कुल भी नहीं होता है। इसे मैंने अच्छी तरह से छान लिया। अब इसी तरह ही लगा सकते हैं चाहें तो, ठीक है। अगर इसी तरह ही लगाते हैं तो इसके बाद आपको शैम्पू नहीं करना है, पर अगर आपको शैम्पू करना है तो कोई भी होममेड ऑयल ऐड करें, जैसे करी पत्ते का हो या आंवला का हो, ये कलौंजी का हो। ये ऑयल्स क्या करते हैं, नेचुरली बालों को ब्लैक भी बनाते हैं, उसके साथ साथ बालों में थिकनेस भी देते हैं। तो मैंने अपना होममेड ऑयल यहाँ पर दो चम्मच ऐड किया है। अच्छी तरह से मिक्स करें सब चीज़ों को। उसके बाद छोटे छोटे सेक्शन कर कर अपने साफ बालों में अच्छी तरह से लगा लें। दो से तीन घंटा रखें, जितनी देर रख सकते हैं, दिन के टाइम पर लगाएं जैसे कि ठंड है। उसके बाद बिल्कुल माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को वॉश करें। Thanks for watching.